आज का एक प्रमुख विषय है डिप्रेशन वालों को सिर के अंदर हृदय की धड़कन अक्सर सुनाई देती है। डिप्रेशन वाले ही नहीं, खास करके वो लोग जो बहुत ओवर थिंकर होते हैं और वो लोग जो बहुत अपने को सप्रेस करते हैं, अपने थॉट को, अपने इमोशंस को बहुत सप्रेस करते हैं, दबाते हैं, उन लोगों को भी हृदय में धड़कन सुनाई देती है। धड़कन तो होती ही है बॉडी के हर एक जगह पर, लेकिन एक्सेस सुनाई देती है और उससे हम और एंग्सियस हो जाते हैं। तो इसके लिए हम क्या करें कि इससे बचें और हमारी इसके मतलब इससे बचें और साथ-साथ हमें भविष्य में और ये सारी परेशानियां ना हों। इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है वॉक सबसे पहले, ताकि हृदय की धड़कन थोड़ा कम हो, क्योंकि वॉक करने पर जब आप बहुत आराम से ध्यान दें, बहुत जल्दी जल्दी वॉक हमेशा मैं अलाउ नहीं करता। मेडिकल साइंस या डॉक्टर हमारे बहुत तेज़ वॉक अलाउ करते हैं और बोलते हैं कि हार्ट के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन मैं बार-बार कह रहा हूँ कि बहुत तेज़ वॉक का मतलब है दिमागी रूप से आप इम्पेशेंट हो रहे हैं। आप फिजिकल तेज़ हो गए, लेकिन दिमाग से और आप अपने आप को तेज़ी ला रहे हो। तो दिमाग से आप बिल्कुल शांत होकर के जब वॉक करेंगे तो आप जल्दी जल्दी तेज़ हाइपर होकर वॉक नहीं करेंगे। तो वो उस पर कंट्रोल होना चाहिए आपका। आराम से हर चीज़ आराम से करो, बहुत जल्दीबाजी दुनिया में नहीं करो। जल्दीबाजी करके बहुत लोग निकल लिए, उसको छोड़ो। तो एक वो चीज़ जल्दीबाजी इसमें हटाएं। दूसरा, अगर आप देखें तो अपनी नाक को चेक कर लें। ऐसे लोग जिनकी धड़कनें सिर के अंदर तेज होती हैं, उनकी एक नाक स्पेशली राइट नॉस्ट्रल बंद होती है और वो रात भर, अगर उनकी दूसरी सिम्टम की मैं बात करूं तो रात में वो रात भर पलटते रहते हैं, जिनको मैं कहूँगा वाता डोमिनेंट, एक्सट्रीम वाता डोमिनेंट, जिनको रात में नींद नहीं आती तो माइंड रात भर पलटता रहता है बॉडी को। एक किसी भी एक एंगल पर घंटे दो घंटे बॉडी स्टिल नहीं सो सकती। इसीलिए ऐसे लोगों को मैं रात को सोने के पहले भी प्राणायाम और एक्सरसाइज कह करने को प्रेफर प्रेफर करता हूँ कि वो करना चाहिए उनको, ताकि रात अगर उनकी रात की स्लीप बेहतर हो जाए तो उनका ब्रेन शांत हो जाएगा और जो धड़कन है बार-बार रात भर या दिन भर सुनाई देती है वो बंद हो जाएगी। धड़कन सुनाई देने का अर्थ है कि आप बहुत एंग्सियस स्टेट में जा रहे हैं।
ये रोग नहीं है, ध्यान दें, ये एक सिम्टम है। आपका नर्वस सिस्टम, आपका सिस्टम आपको एक संदेश दे रहा है कि आप सुधर जाएं, आप हमें ठीक कर दें, आप हमारे इम्बैलेंस को ठीक करें। तो इसलिए ये एक बाद में अगर आप देखें तो ये पैनिक अटैक के रूप में लाता है, लेकिन इसको पहले ही कंट्रोल कर लें तो इसके कुप्रभाव से हम बच सकते हैं। तो पहली बात, राइट नॉस्ट्रिल बंद होता है तो आप राइट नॉस्ट्रिल को बेहतर करें। और दूसरी चीज़, जब भी आपको ऐसे लोगों को जो धड़कन होती है तो उनको दो तीन टाइप की एडिक्शन होती है। एक थॉट की एडिक्शन, कोई इमोशन, कोई चीज़ चलने लगी, कोई चीज़ जैसे दिमाग में आई तो वो कंटिन्यू चलती है, उसको रोक नहीं सकते ये लोग। मान लो कोई चीज़ आ गई दिमाग में कि मेरे हार्ट में प्रॉब्लम है, अब वो हार्ट में प्रॉब्लम है तो ट्वेंटी फोर सेवन वो हार्ट में प्रॉब्लम चलती रहे। माइंड को ये डाइवर्ट भी कराना चाहें तो डाइवर्ट नहीं होगा, जबकि हार्ट में प्रॉब्लम है या नहीं ये दूसरी बात है, ये प्रैक्टिकल अप्रोच है। पर यहाँ पर हार्ट में प्रॉब्लम नहीं, हार्ट से ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी, तो ये पैनिक अटैक के रूप में आ जाता है। तो हम कोशिश करें जब भी ऐसा कोई चीज़ दिमाग में बैठ जाए तो आप इमीडिएट अपने पंजे पर वॉक करना शुरू कर दें, फीट पर, जिसको हम कह, कह सकते हैं टो पे वॉक करना। हील को नीचे ऐसे लोगों को ज़्यादा नहीं दबाना चाहिए। तो अगर आप देखें छोटे बच्चे, छोटे बच्चे कभी भी हील प्रेस करके वॉक बहुत कम करते हैं, बहुत कम बच्चे करते हैं। ज़्यादातर बच्चे जो बहुत एक्टिव माने जाते हैं, जो बहुत क्रिएटिव माने जाते हैं, वो पंजों पर वॉक करते हुए मिलेंगे आपको। मतलब हील को, हील डोमिनेंट नहीं होता, टो डोमिनेंट होता है। तो आप जब आपके अंदर ऐसे थॉट प्रोसेस चलें तो आप जगह पर स्थिर बैठे नहीं, इमीडिएट अपने टो पे वॉक करना शुरू करें। और ये मैं कोई पढ़ी पढ़ाई बात नहीं कर रहा हूँ, ये मैं इस लॉकडाउन में आठ महीने में यदि मेरे ऊपर आप देखें तो इस आठ नौ महीने के दौरान मैं प्रतिदिन कम से कम 12 से 15 किलोमीटर अपने इस 20 फीट के हॉल में, 25 फीट के हॉल में रोज़ वॉक करता हूँ, और जिसमें से आधा कम से कम लगभग seven to eight thousand steps केवल टोस पे होता है। और इससे मैं अपनी हार्ट बीट, पल्स रेट ये सब कम करके चेक करता हूँ, और किसी एक प्रोग्राम में मैं आपको लाइव दिखा दूंगा कि कितनी हार्ट बीट मैं लेस करता हूँ after walk, before walk, during pranayama, ये सारी चीज़। इवन कि ऐसी धड़कन उन लोगों को, धड़कन पे तो कंट्रोल होती नहीं, तो जब आपकी पल्स रेट बढ़ती है और पल्स रेट बढ़ेगी तो यहाँ तो सुनाई देगी, यहाँ तो सुनाई दे ही रही, यहाँ भी सुनाई देने लगेगी।
लेकिन अगर ऐसे लोगों की पल्स रेट और ब्रीदिंग रेशियो रेट कम करा दिया जाए तो नहीं सुनाई देगी, बिल्कुल नहीं सुनाई देगी और हमारी एब्जॉर्प्शन ऑफ ऑक्सीजन इंक्रीज हो जाएगी जब टो पे आप वॉक करते हैं तो। और टो का मतलब है आपके, आपका हार्ट मीन्स कि काफ मसल्स पे, चूँकि आप टो पे चलते हैं या फीट पे चलते हैं तो काफ मसल्स की स्ट्रेचिंग होती है। तो इसका मतलब है कि आप अपने हार्ट और अपने ब्रेन को सिंक कर रहे हैं और ऑक्सीजनेट कर रहे हैं, ब्लड के फ्लो को इंक्रीज कर रहे हैं और कोई एक थॉट जो आपके अंदर बैठ गया है उसको अपने ब्लड के फ्लो को इंक्रीज करके उसे हटा रहे हैं।